नमस्कार जोहार, मेरा नाम है शुभम किशोर। आप देखना शुरू कर चुके हैं लगातार। शहीद भगत सिंह के प्रतिमा को लगाने को लेकर राष्ट्रीय युवा शक्ति संघर्षरत है, तमाम कोशिशें कर रही है कि वो मोराबादी स्थित मैदान में शहीद भगत सिंह के प्रतिमा को लगाए, लेकिन उन्हें अभी तक परमिशन नहीं मिली है। इसी कड़ी में आज हमारे साथ हैं पंकज पाण्डेय जी, जो बताएंगे कि वो राष्ट्रीय युवा शक्ति के संरक्षक भी हैं, वो बताएंगे आज कि उनकी आगे की रणनीति क्या है। तो आपका स्वागत है सबसे पहले सर हमारे चैनल में। आपकी आगे की रणनीति क्या है इसे लेकर?
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसा कि आप सभी आ, मीडिया के साथी लगातार इस बात को चला रहे हैं, उठा रहे हैं और हमारा सहयोग भी कर रहे हैं कि किस तरीके से शहीद आजम bhagat singh की प्रतिमा को लगने से रोका गया। और यह एक दुखद घटना है। यह झारखंड जो है एक, एक ये क्रांतिकारियों की भूमि रही है, भगवान बिरसा मुंडा की मातृभूमि रही है। और भगवान बिरसा मुंडा की मातृभूमि पर शहीद आजम bhagat singh को दो गज ज़मीन न मिल पाना ये बहुत ही दुखद है। और उससे भी ज़्यादा दुखद है, जैसा कि आपने देखा कि जिला प्रशासन ने सिर्फ प्रतिमा हटाया ही नहीं, जिस अपमानजनक तरीके से प्रतिमा को हटाया, वो क्रेन से वो फंदा डाल के ऐसा लग रहा था कि मानो आज़ाद भारत में फिर से एक बार bhagat singh जी को फांसी दी जा रही है। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए हम लोग काफ़ी दुखित हैं और विचलित हैं। और झारखंड के सारे युवा अब, अब इसके लिए जो भी प्रयास करना है कि वहाँ पर प्रतिमा स्थापित हो, उस ओर अग्रसर हैं। और जो हमारा आगामी जो ये कार्यक्रम है ये 23 अप्रैल से शुरू होगा। 23 अप्रैल को हम पूरे रांची में हस्ताक्षर अभियान चलाएंगे और उसमें लोगों को इस मुहिम से जोड़ेंगे। इसके बाद 24 और 25 अप्रैल को हम नुक्कड़ सभा करेंगे, जगह-जगह जाएंगे और लोगों को बताएंगे कि किस तरीके से ये पूरा जो घटनाक्रम हुआ ये कितना नाटकीय था और प्रशासन का इसमें किस प्रकार से एक गैर जिम्मेदाराना व्यवहार उनका निकल के सामने आया। इन चीज़ों को लोगों को बताएंगे और लोगों से हम सहयोग मांगेंगे कि हम bhagat singh की जो प्रतिमा लगाने जा रहे हैं उसके लिए आप हमें सहयोग करें, आप हमारा साथ दें। 24-25 अप्रैल के बाद 26 अप्रैल को शाम को हम एक मशाल जुलूस, हजारों की संख्या के साथ मशाल जुलूस करेंगे। और ये जो मशाल जुलूस होगा ये जिला स्कूल के प्रांगण से शुरू होकर अल्बर्ट एक्का चौक तक जाएगी। और उसके बाद 27 अप्रैल को जो हमारा सबसे बड़ा कार्यक्रम होगा, लगभग झारखंड के 20,000 युवा मोराबादी मैदान में एकत्र होंगे और वहाँ से, ये हमारा कोई उग्र आंदोलन नहीं होगा, हम वहाँ से प्रार्थना मार्च निकालेंगे। प्रार्थना मार्च मतलब हम सभी हाथ जोड़कर वहाँ से मुख्यमंत्री आवास तक के लिए प्रस्थान करेंगे और वहाँ पर तब तक हम धरना पर बैठे रहेंगे जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी हमारी बातों को संज्ञान में न ले लें और हमसे मिल न लें। क्योंकि पिछले रविवार को ही हम लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी को आवेदन दिया था और उनको वस्तुस्थिति की जानकारी दी थी, उन्हें बताया था कि किस तरीके से जिला प्रशासन इसमें हस्तक्षेप कर रही है, जबकि हमारा वहाँ पर निर्माण कार्य लगभग दो माह से चल रहा था। अगर ऐसी कोई एनओसी की ज़रूरत थी तो उन्होंने पहले क्यों नहीं बताया? और प्रशासन इस दौरान लगातार अपना बयान भी बदलती रही। पहले उन्होंने कहा कि हम जब जिला प्रशासन के पास गए, उन्होंने कहा कि आप डीसी साहब से मिलिए, वहाँ पर आप आवेदन दीजिए। फिर उसके बाद जब जब प्रतिमा वहाँ चली आई तो उन्होंने कहा कि प्रतिमा तो यहीं रहेगी, पर आपको एक माह का समय लगेगा एनओसी के लिए। और आखिर में चौंकाने वाली बात कि वो बोल रहे हैं कि आपको एनओसी मिल ही नहीं सकता है, वहाँ पर संभव ही नहीं है। तो लगातार उनका बयान बदलने लगा। तो आखिर वे किस संविधान के हिसाब से चल रहे थे जो प्रतिदिन बदल रहा था? तो इन सब चीज़ों को लेके हम माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलना चाहते हैं। उनके सामने ये सारा जो घटनाक्रम हुआ है, सारी वस्तुस्थिति जो है, हम उनके सामने रखेंगे और उनसे अपील करेंगे कि वे हमारी बातों को सुने, समझे और उस पर जल्द से जल्द कार्रवाई करें।
जब ये प्रतिमा लगाने की बात आई थी शुरू शुरू में, उस समय हुआ था कि ये दुनिया, ये इंडिया का सबसे बड़ा प्रतिमा होगा। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी, ये 28 फीट की bhagat singh जी की प्रतिमा है। ये भारत की सबसे विशाल प्रतिमा है और इसको लेके हम लोग काफ़ी खुश थे और हम लोगों ने 8 फरवरी 2023 को नगर निगम से अनुमति ली थी, जिसका पत्र भी हमारे पास मौजूद है। और इसके बाद काफ़ी उत्साहित होकर हम इस ओर काम कर रहे थे। और आपको मैं बताऊं कि हमारे संगठन के कई लोगों ने अपना ज़मीन तक बेच दिया, अपना जो सोना है, घर का का जो सोना है, जेवर है, उसको तक, उसको भी जाके गिरवी रख दिया। ऐसे करके हम लोगों ने पैसा जुटाया और भारत की सबसे विशाल प्रतिमा बनाई। अब अब ये काफ़ी दुखद है और हमारे समझ के बाहर है कि आखिर ऐसी क्या समस्या है कि जिला प्रशासन इसको नहीं लगने देना चाहती है। bhagat singh से आखिर किसको आपत्ति है और क्या आपत्ति हो सकती है?
कितना खर्चा आया आप लोगों को प्रतिमा बनाने में?
हम लोगों को प्रतिमा बनाने में लगभग 14 से 15 लाख रुपए का खर्च आया और उसके बाद हम लोगों को आगे का जो कार्यक्रम करना था, मतलब एक, एक अगर माना जाए कि ये, ये सिर्फ प्रतिमा के लिए का हुआ और उसके बाद जो हम लोग वहाँ पर जो स्थापना के लिए चबूतरा वगैरह बनवाया और जो भी कार्यक्रम था, हम लोग का जो प्रस्तावित खर्च था वो लगभग 25 लाख रुपए का था।
क्या कह रही है सरकार, क्या कहना है सरकार का?
आप देख सकते हैं, मैं अगर उनका क्या कहना है अगर मैं बताऊं तो आप भी विचलित हो जाएंगे, क्योंकि हर दिन उनका कुछ नया कहना है। उनका पहले कहना कि भाई इसमें आवेदन दे दीजिए एनओसी के लिए, आप, आप इसको कर लीजिए, उसके बाद प्रतिमा लगाई। हमने वहाँ प्रतिमा लगाया नहीं था, हमने वहाँ चबूतरा हमने बना दिया था, उस समय उनका कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं आया था। उसके बाद प्रतिमा ला के रखा था और उसके बाद उनका कहना था कि इसमें एक माह का प्रोसेस लगेगा, आप सारी प्रक्रिया को पूरी कर लीजिए। ठीक है, अगर ऐसी प्रक्रिया थी तो हम बढ़ रहे थे। आखिर ऐसी क्या दिक्कत आ गई कि उसके अगले दिन, जस्ट एक दिन के बाद आप आए, रातों रात चोरी छुपे प्रतिमा हटा ली।
आप पहले सही थे कि बाद में सही थे? तो आप जैसा पूछ रहे हैं कि उनका क्या कहना है, उनका कोई एक कहना रहे तब तो हम बताएं। उनका लगातार कहना बदल रहा है और हमें तो समझ में नहीं आ रहा है कि वे किस नियम से, किस कानून से, किस संविधान से चल रहे हैं जो प्रतिदिन बदल रहा है। इसमें झारखंड के लगभग तमाम सामाजिक संगठनों का हम लोगों को सहयोग मिल रहा है और ये हमारा जो कार्यक्रम है ये मुख्यमंत्री आवास घेराव कार्यक्रम नहीं है, ये हमारा प्रार्थना मार्च है। हम अपनी प्रार्थना लेके जाएंगे कि ये क्रांतिकारियों की भूमि रही है, भगवान बिरसा मुंडा की भूमि रही है और यहाँ पर शहीद आजम bhagat singh को दो गज जमीन न मिलना झारखंड को शर्मसार कर रहा है, पूरे भारत में झारखंड शर्मसार हो रहा है।
तो यहाँ आप देख सकते हैं, साफ कहना है कि भारत शर्मसार हो रहा है, यहाँ दो गज भूमि भी नहीं मिलना बहुत शर्म की बात है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देखते रहें लगातार, जुड़े हैं तमाम जानकारियों के लिए। नमस्कार।